नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। एक बार फिर से ये चर्चा जोरों पर हो गई है कि नीतीश कुमार का जो INDIA गठबंधन है वो एनडीए से कितना ज़्यादा टक्कर ले पाएगा और किस तरह से 2024 के चुनाव में नरेंद्र मोदी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने से रोकेंगे। इन सारी चर्चाओं के बीच एक बहुत ही महत्वपूर्ण चर्चा होने लगी है और ये चर्चा है कि जहां एक तरफ भारतीय जनता पार्टी ने एनडीए गठबंधन के तहत बहुत सारी चीज़ों को तय कर लिया है, अपने साथी दलों के साथ बैठ करके बहुत सारे फैसले कर दिए हैं, अब उसे धीरे-धीरे एक्सक्यूट भी किया जा रहा है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ INDIA गठबंधन में अभी भी बहुत कुछ होना बाकी है। दो बैठकों के बाद सिर्फ नाम तय हुआ है और तीसरी बैठक में कहा यह जा रहा है कि कमेटी का गठन किया जाएगा। लेकिन इससे ठीक पहले आपको बता दें कि Bihar में जिस तरह से नीतीश कुमार ने INDIA गठबंधन को लेकर के अपनी तैयारी शुरू की थी और INDIA गठबंधन को लेकर के नीतीश कुमार ने अपने प्रयास से इसे सफल बनाया और अब 26 दल INDIA गठबंधन के साथ जुड़े हुए हैं। यहाँ तक कि कई ऐसे कार्यक्रम भी साझा किए गए हैं जिसमें नरेंद्र मोदी का विरोध, मणिपुर की घटना और मणिपुर की घटना में अ, सरकार केंद्र की और राज्य की सरकार को घेरना, इसके साथ साथ मणिपुर की घटना को लेकर के सर्वदलीय टीम का जाना मणिपुर में, ये सारी बातें इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि कहीं ना कहीं एक चीज़ तो साफ-साफ नज़र आ रहा है कि नीतीश कुमार का ये प्रयास सफल होता दिखाई दे रहा है। इस सफलता के पीछे जो कारण है उसे अगर साइड कर दें तो आपको ये समझ में आएगा कि इसका घाटा और फ़ायदा कितना Bihar को मिला। Bihar इस पूरे जो कवायद है दो जगह की, पटना और बेंगलुरु की, उस पर नज़र भिड़ाए हुए है और इसमें क्या प्रोग्रेस हो रहा है इस पर भी विशेष ध्यान दिया हुआ है। आपको बता दें कि इन सारी स्थितियों के बावजूद Bihar में जिस तरह की चीज़ें चल रही हैं और जिस तरह का काम Bihar में चल रहा है उसे देख करके साफ लग रहा है कि एक बात तो तय है कि नीतीश कुमार आखिर किस तरह से अब Bihar की सरकार को चलाएंगे और लालू प्रसाद के साथ लगातार उनकी हो रही मीटिंग को लेकर के भी अब ये कयास लगाए जा रहे हैं कि आखिर इस मीटिंग का मायने क्या है, क्या सब कुछ ठीक हो गया है। तेजस्वी यादव की चुप्पी भी बहुत सारी कहानियों को जन्म दे रही है। लेकिन इन सारी बातों को अगर एक जगह रखा जाए तो आपको समझ में आ जाएगा कि हाल फिलहाल में ही ये चर्चा जोरों पर चल रही थी कि मंत्रिमंडल का विस्तार होगा, जिसमें ए टू जेड वाले फार्मूले को लागू करते हुए राष्ट्रीय जनता दल अब अपने उस ए टू जेड में जो बचे हुए, अ, जातियों के, अ, प्रतिनिधित्व हैं उसको प्रतिनिधित्व दे करके एक बार फिर से अपने छवि को सुधारेगी। तो वहीं नीतीश कुमार अब सब कुछ ठीक ठाक है तो तेजस्वी यादव के हाथ में कमान दे सकते हैं। लेकिन उससे पहले जो लंबे समय से बोर्ड और निगम का, अ, गठन नहीं हो पा रहा था उसको करके कहीं ना कहीं लालू प्रसाद ने एक संदेश जरूर दे दिया है कि आने वाला जो समय है वो ज़्यादा कठिन नहीं होगा। वहीं नीतीश कुमार को भी समझाया जा सकता है, क्योंकि नीतीश कुमार ऐसा लगता है कि अड़े हुए हैं जो INDIA गठबंधन है उसके स्वरूप को लेकर के। अब जब महाराष्ट्र में इसके स्वरूप की चर्चा होगी तो अगर नीतीश कुमार को इसका संयोजक बना दिया गया और उनके संयोजक बनने के बाद Bihar में एक बार फिर से नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव की जोड़ी फिर से नए स्वरूप में नज़र आ सकती है। अगर नीतीश कुमार को देश भर के गठ में गठबंधन को लीड करने का मौका मिला तो Bihar में हो सकता है कि तेजस्वी यादव को मौका मिलेगा। इन्हीं सब बातों को लेकर के लगातार चर्चा चल रही है और कहीं ना कहीं Bihar की राजनीति से देश की राजनीति गाइड होगी, इस बात को लेकर के Bihar में खास करके महागठबंधन के नेताओं में बड़ी खुशी है। अब देखना दिलचस्प होगा कि क्या कुछ समझ में आ रहा है। हमें भी इंतज़ार है और आप भी इंतज़ार कीजिए कि महाराष्ट्र की बैठक से पहले क्या हो रहा है। हालांकि इस बैठक को लेकर के एक बात और बड़ी तेज़ी से कही जा रही है और विपक्ष कह रहा है कि हो सकता है कि इस बैठक से नाराज़ हो, हो जाए नीतीश कुमार, अगर उनको पहले से ये बात सूचित नहीं की जाएगी कि उन्हें पावर और कहा जा रहा है कि गठबंधन को संचालित करने का स्टीयरिंग दिया जा रहा है। अब देखना होगा कि आखिरकार नीतीश कुमार और लालू प्रसाद के बीच की ये कड़ी कैसे सुधरती है या लालू प्रसाद ने क्या नीतीश कुमार को इन सब बातों के लिए मना लिया है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।